भोजपुरी में एक कहावत कही जाती है, ढेर जोगी मठ उजाड़, यानी कि जिस मठ में जोगी ज्यादा हो जाते हैं उसे उजड़ने से कोई नहीं रोक सकता। साल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले पीएम मोदी और बीजेपी के खिलाफ एकजुट होने की कोशिश कर रहे विपक्ष की भी हालत कुछ ऐसी ही है। इस विपक्ष में इतने नेता हैं कि हर नेता खुद को एक दूसरे से बेहतर मानता है और नतीजा विपक्षी एकता की बातें सिर्फ हवा-हवाई ही रह जाती हैं। तो क्या अब एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जिस विपक्षी एकता की कोशिश कर रहे हैं उसमें वो रत्ती भर भी कामयाब हो पाएंगे? क्या nitish kumar mamata banerjee और akhilesh yadav को Congress के नेतृत्व में काम करने को राजी कर पाएंगे, या फिर इस बार भी nitish kumar की ये कोशिश शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाएगी? आज बात करेंगे इसी मुद्दे पर। नमस्कार, मैं हूं अविनाश और आप देख रहे हैं Uncut. पिछले दिनों nitish kumar दिल्ली में थे। वो दिल्ली आए तो उप मुख्यमंत्री और अपने महागठबंधन की सबसे बड़ी सहयोगी आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव को भी साथ लेकर आए और पहुंच गए 24 अकबर रोड Congress के दफ्तर। वहां वो मल्लिकार्जुन खड़गे से मिले, राहुल गांधी से भी मिले और मुलाकात को ऐतिहासिक करार देकर कहा कि बात हो गई है और दूसरे दलों से भी बातचीत चल रही है।
अधिक से अधिक पार्टियों को पूरे देश में एकजुट करने का प्रयास करना और उसके लिए हम लोग अपना कोशिश करेंगे, सब लोग एग्री करेंगे, वो सब लोग बैठेंगे और एक साथ हम लोग आगे का काम करेंगे, मिल करके चलेंगे। ये बात तय हो गई है और इन सब चीज़ों को लेकर के ये भी कई लोगों से बातचीत हुई है, हम लोगों की बातचीत, हम लोग फिर एक बार आज जो बात हो गई है, अंतिम तौर पर बात हो गई है, अब उसी के आधार पर फिर हम लोग कर लेंगे और जितने लोग एग्री करेंगे वो सब लोगों को फिर हम लोग बैठ करके आपस में आगे का निर्णय तय करेंगे।
Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी कहा कि बात सकारात्मक दिशा में है, हम ज्यादा से ज्यादा दलों को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
हम यहाँ पर एक ऐसी ऐतिहासिक मीटिंग की और बहुत सी चीज़ें हम चर्चे में लाए और एक हम सभी ने मिलके तय किया कि सभी पार्टियों को एकजुट करना और एक होकर आगे जो चुनाव आएंगे उस चुनाव में एकजुट दिखाकर लड़ना, तो ये हमारा निर्णय हुआ है।
इस सो कॉल्ड ऐतिहासिक बात मुलाकात के बाद nitish kumar बिहार लौट आए। मोतिहारी में जहरीली शराब से 37 लोगों की मौत हुई तो चार-चार लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया। मुख्यमंत्री बिहार के हैं तो बिहार के लिए कुछ और भी फैसले लिए ही होंगे, ऐसा हम मान लेते हैं।
लेकिन उनका विजन बड़ा है। वो बिहार नहीं पूरे देश के बारे में सोच रहे हैं, लिहाजा वो दौरे कर रहे हैं। Congress के अलावा अब दूसरे विपक्षी नेताओं से मिलना उनका मकसद है। तो इसी मकसद को पूरा करने के लिए वो पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता गए हैं, मुख्यमंत्री mamata banerjee से मिले हैं। और जरूरी भी है क्योंकि पश्चिम बंगाल में लोकसभा की 42 सीटें हैं। इन 42 में से 22 सीटें तो mamata banerjee के ही पास हैं और Congress के पास है महज 2 सीटें। फिर भी nitish kumar कोशिश कर रहे हैं कि mamata banerjee को इस बात के लिए मनाया जा सके कि 2024 में ममता Congress के साथ आ जाएं ताकि मोदी सरकार के खिलाफ विपक्ष मजबूत हो। लेकिन जैसा mamata banerjee का इतिहास रहा है और जो उनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हैं, क्या उसमें mamata banerjee Congress के साथ आएंगी? क्या 22 लोकसभा सीटों वाली पार्टी की मुखिया 2 सीटों वाली Congress के लिए अपना कद छोटा करेगी? जाहिर है मुश्किल है, और ममता के लिए तो और भी मुश्किल है क्योंकि उनकी पूरी राजनीति ही Congress और लेफ्ट के विरोध में टिकी है। Congress से अलग होकर ममता को पार्टी क्यों बनानी पड़ी थी और क्यों सोनिया गांधी से मिलने के बाद भी उन्हें Congress तोड़ने पर मजबूर होना पड़ा था, ये किसी से छिपा नहीं है। तो ठीक है कि nitish kumar mamata banerjee को पुरानी बातें भूलने के लिए कहें, गिले शिकवे दूर करने के लिए कहें, लेकिन ये कहना आसान है, करना नहीं। हालांकि nitish kumar अपना उदाहरण दे सकते हैं कि कैसे लालू यादव और उनकी पार्टी का विरोध करके ही उन्होंने बिहार की राजनीति में अपनी लकीर बड़ी की थी और कैसे अब वो उन्हीं लालू यादव की पार्टी का साथ लेकर मुख्यमंत्री बने हैं। लेकिन mamata banerjee nitish kumar की तरह पलटी मारेंगी, इसमें संदेह है। तो फिर अब बचते हैं akhilesh yadav, जिनसे मिलने nitish kumar लखनऊ पहुंचे हैं। नीतीश की कोशिश है कि वो समाजवादी पार्टी को भी उस विपक्ष में शामिल करें जिसमें Congress है और जिसका नेतृत्व भी Congress के ही पास है। लेकिन वो कहावत है ना कि दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है, तो वही हाल akhilesh yadav का भी है। वो गठबंधन के जले हैं। 2017 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने Congress से गठबंधन किया, दो लड़कों की जोड़ी बनाई गई, कहा गया कि यूपी को साथ पसंद है, लेकिन जनता को साथ पसंद नहीं आया। चुनाव में दुर्गति हो गई। सपा को मिली महज सैंतालीस सीटें, जबकि Congress सात पर सिमट गई। अखिलेश सत्ता से बाहर हो गए, गठबंधन भी टूट गया। लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में एक नया गठबंधन बना, बुआ और भतीजे का गठबंधन, सपा और बसपा का गठबंधन, मायावती और akhilesh yadav का गठबंधन। लेकिन इस गठबंधन से भी akhilesh yadav को नुकसान ही हुआ और भयंकर नुकसान हुआ। सिर्फ 5 सीटें मिली, उतनी ही जितनी 2014 के चुनाव में मिली थी। लेकिन 2014 में जिस बसपा का यूपी में खाता भी नहीं खुला था, उसके 10 सांसद जीतकर लोकसभा पहुंच गए, तो वो गठबंधन भी टूट गया। लिहाजा अखिलेश अब नीतीश की बात मानकर Congress से गठबंधन करेंगे, इसमें भी संदेह है, क्योंकि 2022 के विधानसभा चुनाव में अखिलेश ने Congress और बसपा नहीं बल्कि रालोद और सुभाषपा जैसी छोटी पार्टियों से गठबंधन किया तो ज्यादा फायदा मिला।
भले ही अखिलेश सरकार न बना पाए हों, लेकिन उनकी सीटें सैंतालीस से बढ़कर 111 पहुंच गई, जो दो गुने से भी ज्यादा है। ऐसे में अखिलेश यादव Congress का नेतृत्व स्वीकार करेंगे या फिर Congress के लिए सीटें छोड़ेंगे, आंकड़े इसके पक्ष में गवाही नहीं देते हैं। बस इतना हो सकता है कि चुनाव के बाद अगर जरूरत पड़ी तो फिर mamata banerjee भी Congress को समर्थन दे सकती हैं और अखिलेश यादव भी। बाकी nitish kumar मिले तो अरविंद केजरीवाल से भी हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल की पार्टी के नेता ही बार-बार ये बयान दे रहे हैं कि पीएम मोदी को चुनौती देने का माद्दा किसी एक नेता में है तो वो अरविंद केजरीवाल ही हैं।
आम आदमी पार्टी ही अब इन्हें चुनौती दे सकती है। अरविंद केजरीवाल जी ही मेरा अपना मानना है कि आने वाले समय में भाजपा के प्रिंसिपल चैलेंजर होंगे राष्ट्रीय स्तर पे।
ऐसे में nitish kumar बिहार छोड़कर चाहे जितनी भागदौड़ कर लें, बात मुलाकात कर लें, लेकिन अभी तो बात बनती दिख नहीं रही है। तो आज के लिए शुक्रिया। आप देख रहे थे Uncut.